बेके बाद भोईपुर दर्शन में पुना आपका स्वागत है बीया में कुरेटाइन सेंटर केंदर का निर्मान जिलापरशासन ने किया है जहाँ पर कई बेटों का निर्मान किया गया है ताकि बाहर से आये हुए मरीज को इसमे कुरटाइन सेंटर में रखा जाए और साथ में कई सुधा भी मरीजों को परदान की जा रही है जहां आवास भोजन के साथ ही मेडिकल का भी व्यवस्था जिलापरशासन की ओर से की गई है भोजपु जरसन के कैमरा टीम ने कुरटाइन केंडर में रह रहे मरीजों से बातचित की आईए सुनते हैं और देखते हैं क्या है ब्यवस्था जिलापरशासन की ओर से बिहिया में कुरटाइन सेंटर की अस्थापना किया गया है जहां पर 152 बेट का निर्मान किया गया है 152 मरीजों को रखने की ब्यवस्था के साथ उनके भोजन और दवा के भी ब्यवस्था जिलापरशासन की ओर से किया गया है लेकिन फिलभाल अभी मात्र-14ी मरीच इस कुर्टाइन सेंटर में रह रहे हैं जिन्हें भोजन और आवास के साथ दव समय है काफी ही काफी ही मिल प्रापत हो रही है जिससे रह रहे मरीजोग में काफी खुशी है जिला प्रशासन की ओर से ये ब्यवस्था जो बाहर से आरहे प्रवासी मजदूरों के साथ कोरोईना मरीच मिलने वाले उन्हें जिने कोरोटाइंग की जा रही है उनके लिए ब्यवस्था किया गया है कि यहां कितना दिनों आयों किस पर कर कि यहां पर वस्ता है जो मेडिकल वह गराशुदा एक टेम होता है यह दोनों टेम आज कुछ नहीं हो जाहां जोगड़ा है क्या नव्य Past行 कितने लोग की विवस्ता की गये से शेई शेंटर पर एक सव वण आदमी का बेट लगा हुआ लडी रेडी है अभी तेक्ने लोग आ चुक आंभी तक हैं अदमी कुल 14 आदमी आचुके हैं क्या क्या बवस्ता दी जा रही है नास्ता पिर लग के लुंक में पिर छावल खाना चाहता है तो चावल मिलता फिरात पर रोटी मिलता है उसके साथ सब्सक्राब्य रहता है एक चतनी हुआ फिर उसके बाद रतवा का मेनु आज बढ़ा दिये हैं कि एक आइकम रतवा भी दे देंगा जैसे इन लोग के टाइम का टाइम खतम होता क्या बेवस्ता की जाएगी सरकार दो रहे आप लोगों सब्सक्राइब की लोकल है कौन टाइन होगा अपने अपने घर को वापा जाएंगे इनको कीट दे दिये हैं कीट जो दिये हैं यहां रखेंगे नहीं उसारा सामान लेकर अपने घर जाएंगे मेडिकल टिम नॉर्मली दो टाइम आती है एक सुबह में आठ से दस के बीच में सब्सक्राइब कोई भी कंप्लेन जाता है इमर्जेंसी से वाकि लिए लोग आते हैं